Hi guys, welcome to Sarkar traders. Guys, Sarkar traders में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोगों को हार्दिक शुभेच्छा कि आप सरकार ट्रेडर्स को इतना प्यार और मोहब्बत दे रहे हैं और सरकार ट्रेडर्स को एक छोटी सी दिन में इतनी बड़ी मुकाम तक पहुंचा दिए हैं। गाइस, सबसे पहले मैं ये डिस्कस कर रहा हूँ कि कल का दिन पे मैंने निफ्टी का क्या क्या लेवल आपको बताया था और मार्केट आज क्या होता हुआ दिखाई दिया है। और नेक्स्टली मैं बताऊंगा कि कल जो एक्सपायरी डे है, एक्सपायरी डे में मार्केट कितनी बड़ी मौका, कितनी बड़ी प्रॉफिट आपको कराने वाले हैं। ओके, ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने जो ये टेलीग्राम चैनल पे आपको जो लेवल देता हूँ, जो कल का दिन पे क्या लेवल दिया था जरा ये देखिए। कल का दिन पे मैं बताया था पंद्रह हजार सात सौ पचास, fifteen thousand fifteen thousand. First of all मैं निफ्टी का चार्ट ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे निफ्टी का चार्ट है, फाइव मिनट का चार्ट है। ओके, और यहाँ पे ये चार्ट है। देखो दोस्तों, थोड़ा सा जिन लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं ना, मैं उनसे कहूंगा कि एक दिन थोड़ा सा आपका टाइम वेस्ट कर लीजिए। ओके, मैं कभी नहीं कहता हूँ सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को ज्वाइन कीजिए, लाइक कीजिए। नहीं, अगर आपको अच्छा नहीं लगे तो आप लाइक क्यों करेंगे भाई। ओके, तो देखिए मैं यहाँ पे कल के दिन पे क्या कहा था, पंद्रह हजार पंद्रह हजार पंद्रह हजार सात सौ पचास है ना। कहाँ पे जा रहा है दोस्त, पंद्रह हजार सात सौ पचास, लगभग ये लेवल सात सौ पचास, ये लेवल पे जा रहा है, fifteen thousand seven hundred fifty, right. इस लेवल से ऊपर मार्केट रहेगा तो हमें सी साइड में जाना है, इससे नीचे आ गया है तो हमें पी साइड में जाना है। तो हमारा इस टेलीग्राम चैनल पे आपको क्या कॉल दिया था मॉर्निंग पे, वो भी आप देखे होंगे। पी साइड में सुबह में टारगेट हिट कराया था निफ्टी के ऊपर, फिर बाद में सी साइड में ह्यूज टारगेट बुक कराया है और सपोर्ट क्या बताया था fifteen thousand six hundred forty one, right, sixteen thousand six hundred forty one. तो यहाँ पे अब देखिए कहाँ पे जा रहा है, जो सिक्सटीन थाउजेंड, इसके साथ में मैं क्या बताया था, प्रीवियस डे का जो लो है ये आपको सपोर्ट बन सकता है, तो fifteen thousand six hundred seventy five near about इस लेवल तक आपको सपोर्ट बना है। ओके, जो हमारा पॉइंट दिया था इससे जस्ट थर्टी पॉइंट का ऊपर। ओके, और रेजिस्टेंस, अब देखिए रेजिस्टेंस क्या बताया आठ सौ चालीस, मार्केट कहाँ तक गया है जरा ये ध्यान दीजिए, ठीक है, जरा ये ध्यान दीजिए मार्केट कहाँ तक गया है। बिल्कुल बिल्कुल सेवन हंड्रेड एट्टी, यानी कि प्रीवियस डे का हाई जो है नियर अबाउट वहां से जो हमारा ट्रेन लाइन बन रहा था वहां तक जाता हुआ दिखाई दिया। ओके, तो जैसे ही हमारा जो पिवोट लाइन है इससे ऊपर चला गया है तो हमारे एक बाइंग साइड में अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला। जब इससे डाउन ब्रेक हुआ तो पुट साइड में भी अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला है। थर्ड चीज जो मुझे बॉटम मिल गया है, ये शानदार और बेहतरीन जगह है आपको सी लेने के लिए। That's all. यही चीज मैं हर रोज आपको समझा रहा हूँ कि थोड़ी दिन हमारे चैनल पे बने रहेंगे, आपको क्लियर समझ में आएगा कि कहाँ पे हमें ट्रेड लेना है, कौन सी टाइम फ्रेम देखना है, कौन सी टाइम फ्रेम के साथ कौन सी कॉल ऑप्शन लेना है। और ये सारी चीज आपको ट्वेंटी फिफ्थ जून जो आपको कोर्सेज आ रहा है सारी चीज बताने वाला हूँ। ओके, चलिए गाइस, अब बैंक निफ्टी के लेवल को भी ज्यादा देर मैं नहीं बिताऊंगा, जस्ट मैं ये बता रहा हूँ कि बैंक निफ्टी में क्या लेवल मैं कल के दिन में एक्सपेक्ट किया था और यहाँ पे जो मैं ट्रेंड लाइन हमेशा आपको सिखाता हूँ, उस ट्रेंड लाइन भी कैसे काम किया है। तो देखिए बैंक निफ्टी का जो मैं रेजिस्टेंस लेवल दिया था thirty three thousand five hundred seventy eight, thirty three thousand five hundred seventy eight. आप अगर यहाँ पे नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जुड़िए, ठीक है। और इस तरीके से कॉल देखिए। आज मैं क्या कहाँ पे हूँ, आज मैं दोस्त पुरी में हूँ और पहले भी बताया हूँ कि इस तीन दिन मैं उतनी ज़्यादा एक्टिव नहीं रहूँगा। तो मेरे जितने का पुरी का जो फॉलोअर्स है, जो दोस्त है, मैं उनको कहना चाहूँगा कि उनको अगर मीट करना है तो मैं उनके लिए एक टाइम रखा हूँ, फ्राइडे इवनिंग सेशन, तो उस टाइम पे मैं उनके साथ ज़रूर मीट करूँगा। तो आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस दिया था, resistance thirty three thousand five hundred seventy eight, अब यहाँ पे देख पा रहे हैं thirty three thousand five hundred और resistance clean pin point resistance ये बनता है आपको सेवेंटी एट, ओके। तो आज का ये हाई था, जैसी हाई पे पहुंचा है, मैंने आपको इस टेलीग्राम चैनल पे क्या दिया था, मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पे एक पूर दिया था, ध्यान दे रहे हैं आप, जो पूर दिया था मैंने यहाँ पे लिखा था कि एक सौ अस्सी और एक सौ नब्बे के पास आप बाइंग कीजिए, तैंतीस हज़ार चार सौ का पूरी कहाँ तक जाता हुआ दिखाई दिया, I think इसका लेवल आपको तीन सौ से भी ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया, three hundred twenty, three hundred thirteen, okay. तो ये सारी चीजें होते हैं जी, मार्केट को पहले प्रिडिक्शन कीजिए फिर मार्केट के अंदर काम कीजिए। अब देखिए कल के लिए मैं क्या लेवल एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, कल के लिए मार्केट का क्या एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ। तो गाइज सबसे पहले मैं बताऊंगा, मैं ग्लोबल मार्केट अभी तक नहीं देखा हूं, अगर मैं आपके सामने ही जाके ग्लोबल मार्केट देखूंगा तो एक नज़र मैं उसके ऊपर जरूर आपको व्यू जरूर बताऊंगा। कल के दिन पे जहां तक मुझे लग रहा है नेस्डेक थोड़ा सा सपोर्टिंग लेता हुआ दिखाई दिया है। ये एक बात है कि नेस्डेक सपोर्ट ले रहा है, अगर नेस्डेक यहाँ से पॉजिटिव आता है, ओके, नेस्डेक यहाँ से पॉजिटिव आता है तो मार्केट एक पॉजिटिव साइड में मुड़ जाएगा, अदरवाइज नेस्डेक इस लेवल को डाउन ब्रेक करेगा तो मार्केट डाउन जाएगा। और इंडियन मार्केट से क्या सिनेरियो आ रहा है, ये था नेस्डेक का स्थिति, ठीक है। अब नेस्डेक क्या करता है, निफ्टी को gap and gap up and gap down में सहारा मिलता है नेस्डेक से, राइट। अब देखिए निफ्टी का क्या सिनेरियो है, जो बॉटम लेवल है, ये जो बॉटम लेवल है बार बार टच कर रहा है। और मैं क्या बोलता हूँ, जब कोई बॉटम लेवल बार बार टच कर रहा है ना तो वो बॉटम लेवल क्या होता है, वीक हो जाता है, ठीक है। कितने बार टच किया, one two three four five six, ये सिक्स टाइम क्या है बॉटम लेवल को टच कर रहा है। तो ये जो लेवल है ये आपको बॉटम वीक हो रहा है, मैं क्लियर बता रहा हूँ, बॉटम हो रहा है वीक, ओके। कल के दिन पे अगर आपको fifteen thousand six hundred fifty से नीचे मार्केट नीचे मार्केट थोड़ी देर सस्टेन किया, फाइव मिनट सस्टेन किया, फास्ट फास्ट फिफ्टीन मिनट में आपको पुट साइड में ह्यूज मौका मिलेगा, पुट साइड में अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। कौन सी पुट लेके चलेंगे उस टाइम पे, तो अब अगर आप बड़ा प्रॉफिट चाहते हो तो पंद्रह हजार सात सौ का पुट लेके चलना, ओके, और यहाँ पे एक अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। Second of all second of all अगर इस रेंज पे फिर से फंसा हुआ रहता है, इस रेंज पे फिर से फंसा हुआ रहता है तो आपको फिर रेंज बाउंड रहेगा, और इसका ऊपर जब चलेगा तो अच्छा खासा पॉजिटिव साइड जाएगा, ओके।
ध्यान दीजिएगा इस चीज़ों को। और मैं इसके साथ में जो हमारे लेवल निकल के आ रहे हैं वो मैं डिस्कस करूंगा। तो लेवल देखो, यहाँ पे बहुत बड़ी चीज मैं बताने वाला हूँ, एक बहुत बड़ी चीज बताने वाला हूँ। हर रोज हर रोज आप क्या देख रहे हो, जो आर वन लेवल और S one level, resistance level and support level, ये हर रोज क्या है, बढ़ते जा रहा है। अब ध्यान दीजिए, आज पी पॉइंट कहाँ है, कल के लिए पी पॉइंट कहाँ है। कल के लिए पी पॉइंट जो है वो आपको पंद्रह हजार पंद्रह हजार पंद्रह हजार सात सौ सत्रह, ओके। और आर वन लेवल कहाँ पे है, पंद्रह हजार पंद्रह हजार सॉरी पंद्रह हजार सात सौ सत्तावन, ठीक है। और एस वन कहाँ है, पंद्रह हजार छह सौ बावन, यानी कि जो आर वन और एस वन है ये थोड़ा करीब आ रहा है, ठीक है। जब ऐसी सिनारीज होता है तो यहाँ पे जो सी पी आर होता है, सी पी आर नैरो हो जाता है। जब भी सी पी आर नैरो होता है ना तो मार्केट में बड़ा मोमेंटम आता है। मैं कल का जो वीडियो बनाया था निफ्टी का, उसमें बहुत क्लियरली आपको ये थंबनेल दिया था कि एक्सपायरी, एक धुआंधार एक्सपायरी का तैयारी कर रहा है मार्केट। और मैं आज भी यही बता रहा हूँ, एक धुआंधार एक्सपायरी का तैयारी कर रहा है मार्केट, ओके। तो इसे क्लियरली ध्यान देना कि मार्केट बहुत अच्छा एक्सपायरी दिखाएगा आपको, लेकिन आपको पैसा जो है ना उसको संभाल के रखना है, क्योंकि जैसे एक बड़ा प्रॉफिट हो गया उसको लॉक करना सीखना है। ये नहीं कि मैं पुट लिया हूँ, सौ रुपया का पुट दो सौ रुपया हो गया है, फिर दो सौ बीस रुपया गया है, मैं दोबारा पुट लिया हूँ, अबे उल्टा आ गया, मेरा लॉस हो गया। आ रहा है ना समझ में? ये आपको पता चलेगा मार्केट का जब मल्टीपल कंफर्मेशन आपको समझ में आएगा कि इस जगह पे मैं तुरंत फिर कॉल लेना है या पुट लेना है या रुक जाना है। आ रहा है समझ में? ओके, तो इन चीजों को जरूर ध्यान देना। तो मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, जो आर वन है और एस वन है ये करीब आ रहा है, ये क्या है, ऊपर से पिसता जा रहा है, नीचे से पिसता जा रहा है। जब ये पिसता जाता है तो सी पी आर नैरो हो जाता है। जब सी पी आर नैरो हो जाता है ना तो मार्केट में बड़ा मोमेंटम आता है। आया समझ में? तो मार्केट का लेवल मैं बता दिया हूं। अब मार्केट का जो सेकंड सपोर्ट जा रहा है कल के लिए निफ्टी का, वो पंद्रह हज़ार छह सौ बारह जा रहा है, छह सौ बारह। देखो कितना करीबी है ये सारे लेवल। सेकंड सपोर्ट जा रहा है छह सौ बारह, यानी कि छह सौ से नीचे जाएगा तो आपको बहुत आराम से बहुत आराम से fifty seventy hundred point hundred point तक डाउन मूवमेंट और, यानी कि निफ्टी का सपोर्ट आपको बन जाएगा पंद्रह हज़ार पाँच सौ, ठीक है। बट ध्यान दीजिए, बट पंद्रह हज़ार छह सौ बारह के नीचे जब मार्केट चलना शुरू होगा, सस्टेन होगा तब, अदरवाइज ट्वेल्व के पास जाके एक रिकवरी आ सकता है, फिर से आपको ये सेवेंटी एट्टी पॉइंट का पॉजिटिव आके फिर मार्केट डाउन जा सकता है, ओके। अगर ग्लोबल मार्केट को पॉजिटिव ओपन कराता है तो देखना है पॉजिटिव ओपन क्या है, एट हंड्रेड से ऊपर सस्टेन हो रहा है, सेकेंडली जाता है पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास लेवल, इससे ऊपर जाता है तो फिर मार्केट में बाउंस बैक आ सकता है। एच डी एफ सी का चार्ट मैं जब देख रहा हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग चार्ट है एच डी एफ सी bank का एंड एच डी एफ सी का, ठीक है। तो इससे थोड़ा संभाल के रहिएगा, अगर H D F C positive लेके आएगा तो मार्केट फिर नेगेटिव जाने में थोड़ा सा थमकेगा।
थोड़ा सा थमकेगा। ओके, अब देखिए बैंक निफ्टी में कितने बढ़िया ट्रेंड लाइन बन रहा है, कितनी बढ़िया ट्रेंड लाइन बन रहा है। तो इस ट्रेंड लाइन के बीच में आपको कोई काम नहीं करना है, इस ट्रेंड लाइन के बीच में कोई काम नहीं करना है। अगर इस लाइन को पॉजिटिव ब्रेक हुआ, यहाँ से देखिए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, लगभग इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बात करूंगा तीन सौ पचास के ऊपर जाएगा तो भी आपको बाइंग कीजिए, और दो सौ से नीचे जाएगा तो भी आप सेलिंग कीजिए, यानी कि तीन सौ से ऊपर जाएंगे तो आप कॉल लेंगे और दो सौ से नीचे जाएगा तो पुट लेंगे। ओके, बट सस्टेनेबल होना देना है। अब मेरा लेवल यहाँ पे क्या जा रहा है, यहाँ पे देखो यही जा रहा है थ्री एटी। यहाँ पे जो पी लेवल बता रहा है ये आपको बता रहा है three eighty, thirty three thousand three eighty, इस लेवल के ऊपर सस्टेन होगा तभी हम कॉल साइड जाएंगे। Thirty three thousand two hundred seven इससे नीचे जाएगा तभी हम पी साइड जाएंगे, और कल के दिन पे हम बात काम करेंगे इन the money पे। तो देखिए गाइज, कल मुझे छुट्टी जरूर दीजिए आप लोग, ठीक है। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस टेलीग्राम चैनल पे मुझे मत बुलाइए, मैं मत नहीं रहूंगा। आज भी मैं पूरी घूमने आया हूं, तो यहाँ पे मैं आज भी एक्टिव था, और बट कल के दिन पे मैं थोड़ा जगन्नाथ धाम एंड बाकी जगह पे घूमने जाऊंगा। ओके, तो कल मैं बिल्कुल ही एक्टिव नहीं रहूंगा। आपके इस टेलीग्राम चैनल पे संभाल के ट्रेड कीजिए। जो मैं बता रहा हूँ एक्सपायरी डे में ये एक अच्छा प्रॉफिट हो गया है तो आप उस प्रॉफिट को लॉक कीजिए, राइट। ऑप्शन चेन दिखाने की जरूरत है तो चलो एक नज़र हमारा ऑप्शन चेन से क्या व्यू निकल के आ रहा है ये देखते हैं। और एच डी एफ सी का चार्ट शानदार चार्ट है, मैंने पहले देखा हूँ और अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ। ऑटो सेक्टर अच्छा सपोर्ट दे रहा है मार्केट को, तो ऑटो सेक्टर से एक अच्छा सिग्नल मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और मैं जिस जगह पे हूँ यहाँ पे नेटवर्क, आपको पता है कि नेटवर्क जब एक कमरे में हम बंद हो जाते हैं तो मोबाइल नेटवर्क से मैं काम चला रहा हूँ और काफ़ी दिक्कत मुझे यहाँ पे आ रहा है मोबाइल नेटवर्क से काम चलाने में। तो एज पर ऑप्शन चेन देखो बहुत हाई वॉल्यूम जनरेट नहीं हो रहा है, सॉरी बहुत high change in open interest यहाँ पे जनरेट नहीं हो रहा है। तो फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड ये मुझे दिखा रहा है, एंड ओपन इंटरेस्ट जो इंक्रीज हो रहा है फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये देखिए बहुत अच्छा एक सीनारीज आपको दिखाई दे रहा है कि fifteen thousand five hundred, fifteen thousand five hundred और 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 लेवल जाता है sixteen thousand, oh my god, sixteen thousand, fifteen thousand nine hundred इस लेवल पे, यानी कि हाई रेंज रहने वाला है मार्केट। देखिए आपको अगर सेल करना आता है ना तो मैं बताऊंगा आप सेल करो, ठीक है। आप सेल करो फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का कॉल सेल करो और फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पुट सेल करो, बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट मिलेगा दोनों साइड में, ठीक है। तो ऑप्शन चेन से क्या निकल के आ रहा है कि फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड ये एक आपको बेंचमार्क बन सकता है, और इससे डाउन जब जाएंगे तो हमारे को आ, सीधा ये फिफ्टीन थाउजेंड के करीब एक मैग्नेटिक लेवल बन रहा है। जित अगर करीब आपको मिल जाता है फिफ्टीन थाउजेंड के करीब तो यहाँ पे कॉल उठाओ, यहाँ पे आप कॉल उठा सकते हो, ठीक है। तो ये एक नज़र काफ़ी है ऑप्शन चेन के लिए, और ये एक नज़र आप भी एक नज़र में ऑप्शन चेन देखना सीखेंगे जब हमारा ट्वेंटी फिफ्थ जून का क्लासेस ज्वाइन कर रहे हैं। तो चलिए गाइस आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं कल इवनिंग में अगर टाइम मिलेगा तो जरूर मिलूंगा, अदरवाइज फ्राइडे इवनिंग का मैं वीडियो बनाने का जरूर कोशिश करूंगा। तो thank you guys, इस चार्ट के साथ, इसके साथ ध्यान से काम कीजिएगा। सी पी आर मैं यहाँ पे यूज़ किया हूँ, देखिए इस तरीके से सी पी आर यूज़ होता है। आपने Sarkar traders application play store से जाके नहीं डाउनलोड किया है तो वहाँ पे डाउनलोड कीजिए। सिंपल तरीके से एनालिसिस कैसे सीखना है वो आपको दिखाएगा सी पी आर एनालिसिस, ठीक है। तो वहाँ पे एक वीडियो है सिंपल टेक्निकल एनालिसिस, जिसका कॉस्ट है लगभग फाइव थाउजेंड। तो आप देख सकते हैं जो मार्केट के सही प्रिडिक्शन देखने के लिए वो वीडियो आपके लिए काफ़ी है। तो thank you guys, आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।